हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखेंगे अपन क्वेश्चन नंबर 26। ये क्वेश्चन में कुछ उसी टाइप का है जैसे अपन पीछे किया था, ये पूरे कंडीशन आपकी आई है। ठीक है साहब, अब क्या करेंगे देखो, सबसे पहले मैं फॉर्मूला लगा लेता हूँ। देखो नीचे डिनोमिनेटर में साइन स्क्वायर एक्स का formula one minus cos square x हुआ, ठीक है। आगे देखो cos square x dot d x divide में देखो cos square x plus four minus four cos square x, minus four से कैंसिल आउट हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा सर, बिल्कुल हो जाएगा। कितना हो गया ये four minus three cos square x, ठीक है। अब ऊपर नीचे मुझे minus three minus three multiply करना है कि कॉस स्क्वायर और ये कॉस स्क्वायर यहाँ माइनस थ्री है, तो मैं यहाँ पर माइनस थ्री लगा दूँ, ठीक है सर। तो एक काम करो, यहाँ आप ऊपर नीचे माइनस थ्री और माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करो। अगर मैं ऐसा करता हूँ, ये माइनस थ्री मैं अंदर लगा देता हूँ और ये वाला माइनस थ्री है ना, ये बाहर छोड़ रहा हूँ। कुछ समझ में आया क्या आपको? देखो क्या किया मैंने, four minus three cos square x, देखो समझो मेरी बात को, ये वाला जो माइनस थ्री है ना, ये मैंने अंदर लिख दिया और ये है वन अपॉन माइनस थ्री है, माइनस थ्री नीचे थोड़ा लिखते हैं, ऊपर ही तो लिखते हैं, तो ऊपर लिख दिया वापस। आया कुछ समझ में? हाँ सर। अब देखो यहाँ पे फोर भी चाहिए, ठीक है सर, मतलब एग्जैक्टली सेम वैल्यू बनाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, तो मैं फोर से ही इसको ऐड करूंगा और फोर से ही इसको सब्सट्रैक्ट करूंगा। कुछ समझ में आया? ठीक है, अब दोनों को सेपरेट कर दो, ये एक वैल्यू इसके नीचे और एक वैल्यू इसके नीचे। Four minus three cos square x d x, ठीक है, और माइनस फोर, एक second, zero to pi by two minus four d x upon four minus three cos square x इसके साथ, ठीक है सर। ये पूरा कट के तो वन हो गया। यहाँ मैं ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूँ किससे, कॉस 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 स्क्वायर से, ठीक है। देखो ऊपर अगर मैं कॉस स्क्वायर से डिवाइड करूंगा minus four upon cos square x, और नीचे देखो नीचे डिवाइड करूंगा तो इसके भी नीचे कॉस स्क्वायर एक्स लगेगा माइनस थ्री, और इसके भी नीचे कॉस स्क्वायर एक्स लगेगा। कुछ समझ में आया प्रोसेस? हाँ सर समझ में आ गया। अब देखना नेक्स्ट स्लाइड पे, तुम आराम से एक बार वापस से रिवाइज कर लो, वापस से देख लो पूरा वीडियो को, है ना, वापस से नोट कर लो ये सारी चीजें, ठीक है। आगे देखो minus one by three bracket integrate Zero to pi by two one dot d x plus zero से पाई बाय टू, अब देखना इधर minus four upon cos, cos square को क्या लिखते हैं ऊपर भेज के सेक स्क्वायर लिख दूं क्या? हाँ सर लिख दो। नीचे देखो फोर अपॉन कॉस स्क्वायर ऊपर भेज के क्या लिखूंगा सेक स्क्वायर लिख दूं क्या? बिल्कुल। कॉस स्क्वायर कॉस स्क्वायर करने लगा माइनस थ्री बच जाएगा, ये ब्रैकेट क्लोज। बताओ समझ में आया क्या? हाँ सर ये समझ में आ गया। अब मैं सबको सेपरेट करता हूँ। अब मुझे एक और फॉर्मूला पता है, one plus tan square x equals to क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है। होता है नहीं होता है? हाँ सर होता है। लगा दो फॉर्मूला, पहले minus one by three integrate one dot d x zero से पाई बाय टू, और यहाँ देखो minus one by three integrate zero से pi by two minus four sec square x dot d x as it is. नीचे फॉर्मूला लगा रहा हूँ मैं, फोर इस सेक स्क्वायर की जगह one plus tan square x minus three, समझ गए? ठीक है सर, इसको तो मैं सॉल्व भी कर देता हूँ। वन का क्या हो जाएगा आपके पास सर, एक्स हो जाएगा, और लो अपर लिमिट और लोअर लिमिट ले लो। समझ गए क्या? हाँ सर, इसमें वैल्यू थोड़ी चेंज करी थी अपन ने, कोई कोई लेट वेट कुछ नहीं किया अभी तक सर, अभी तक तो नहीं किया। चलिए minus four sec square x dot d x upon, खोल दो उसको, फोर वन सा फोर और plus four tan square x minus three. आगे बढ़े, चलो पीछे बढ़ जाते हैं ना, पीछे कर लेंगे इसको नोट है ना, पीछे कर लेते हैं एक मिनट। हाँ, I equals to minus one by three, upper limit लगाऊं लोअर लिमिट लगाऊं, अपर लिमिट लगाऊंगा पाई बाय टू और ये लगाऊंगा तो जीरो, तो एक्चुअल में ओनली पाई बाय टू बचाया। फिर minus one by three integrate zero से पाई बाय टू। अब देखो ये है minus four sec square x, एक सेकेंड, अपॉन फोर में से थ्री गया तो कितना बचा सर, वन बचा, टेन स्क्वायर एक्स, ठीक है, minus pi by six d x upon one plus two tan x के ऊपर होल स्क्वायर मान सकते हैं क्या? हाँ सर मान सकते हैं ना। अब आप लेट करो केवल इस कंडीशन में, two tan x equals to t, both side differentiate, two as it is, tan x का क्या होता है sec square x dot d x equals to d t. कुछ समझ में आया क्या? हाँ सर ये समझ में आ गया। टेन एक्स का कितना हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स। तो अब मुझे जो यहाँ पे सॉल्यूशन चाहिए उसके लिए मैं क्या करूंगा देख लो, इसमें से टू तो बाहर निकाल देता हूँ और केवल टू रख लेता हूँ पॉजिटिव का। कैसे, देखो ऐसे, Minus pi by six minus, इसमें से मैं क्या कर रहा हूँ माइनस भी बाहर निकाल रहा हूँ, तो ये माइनस माइनस क्या हो गया प्लस हुआ, और ये टू बाहर निकाल रहा हूँ एक टू, ठीक है, only two sec square x dot d x ऊपर रख रहा हूँ और नीचे one plus two tan x का होल स्क्वायर, समझे। अब यहाँ लिमिट भी चेंज कर लो, limit change when x equals to zero, देखो इधर अगर मैं x की वैल्यू यहाँ जीरो लिख दूँ तो tan zero कितना होता है जीरो, तो ये जीरो हो गया, और x की वैल्यू पाई बाय टू लिख देता हूँ, एक सेकेंड, हाँ tan की वैल्यू, सॉरी क्या चल रही थी वैल्यू, हाँ x equal to क्या हो गया टू टेन एक्स हो गया यहाँ पे। तो यहाँ पर वैल्यू क्या हो जाएगी, देखो x की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, ये रही x की वैल्यू मैंने पाई बाय टू यहाँ पुट करनी है। अब आपको पता है टेन पाई बाय टू का मतलब sine pi by two upon cos pi by two. अब कॉस पाई बाय टू नीचे कितना होता है जीरो, तो वन अपॉन जीरो क्या हो जाएगा इन्फाइनाइट हो जाएगा। समझ में आया? हाँ सर आ गया। अब आप वैल्यूज पुट करो एक साथ धड़ल्ले से, देखो minus pi by six plus two by three, okay integrate, value change कर दो सर, नीचे जहाँ जीरो था वहाँ जीरो कर देता हूँ, जहाँ ऊपर पाई बाय टू था वहाँ इन्फाइनाइट कर देता हूँ, two sec square x dot d x इसकी जगह हो गया d t upon one plus two tan x की जगह क्या हो गया टी और इसका होल स्क्वायर। समझ गए? बिल्कुल समझ गए सर, बिल्कुल समझ गए। One upon one plus tan square किसका फॉर्मूला होता है सर, ये फॉर्मूला हो जाएगा one by a tan inverse x by a, upper limit और लोअर लिमिट लगाओ, tan inverse infinite minus tan inverse zero. अब आपको पता है टेन इनवर्स इनफाइनाइट का वैल्यू क्या होता है, एक्चुअल में नाइनटी पे तो होता है ये, अरे यार अभी तो बताया टेन नाइनटी पे तो इनफाइनाइट आ रहा था, हाँ सर, तो ये किसका वैल्यू होगा नाइनटी यानी पाई बाय टू का, और ये जीरो हो जाएगा। बताओ यहाँ तक समझ में आया क्या? हाँ सर। आगे देखो minus pi by six plus two से टू कट गया पाई बाय थ्री, यहाँ तक समझ में आ गया क्या? ये इससे मल्टीप्लाई हो गया, जीरो हट गया, टू से टू कट गया पाई बाय थ्री। आगे इसका सॉल्यूशन देखो नेक्स्ट स्लाइड पर, यहाँ तक एक बार कॉपी कर लेना आराम से, ठीक है। Minus pi by six plus pi by three, ठीक है, एलसीएम ले लेना का, ठीक है, थ्री इंटू टू, क्लियर है। यहाँ पे एलसीएम कितना आएगा सिक्स माइनस पाई और टू पाई और पाई बाय सिक्स। बताओ समझ में आया क्या? हाँ सर ये समझ में आ गया, क्लियर है यहाँ तक अच्छे से सभी को? कोई डाउट है? नहीं है, आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए तो कंप्लीट हो गया ही मेरे ख्याल में पूरा सॉल्यूशन, और इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर कंप्लीट। नेक्स्ट देखेंगे नेक्स्ट स्लाइड में।